हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं एक बार फिर आपके लिए एक न्यू क्लास लेकर आया हूं दोस्तों। आज की जो हमारी क्लास होगी वह भी सॉफ्टवेयर की क्लास होगी दोस्तों। सॉफ्टवेयर की आज तीसरी क्लास है। उम्मीद है आपको क्लास अच्छी लगी हुई लग रही होगी। दोस्तों मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि देखिए दोस्तों सब्सक्राइबर बिल्कुल नहीं आ रहे हैं, व्यूज़ बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, नए नए व्यूअर्स आ रहे हैं, वो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। दोस्तों देखिए, मैं मोटिवेट आप लोगों के सब्सक्राइब लाइक से ही होता हूँ, इसलिए मैं अलग अलग कंटेंट आपके लिए खोज के लाता हूँ। उम्मीद है दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक करेंगे, क्योंकि बिना सब्सक्राइबर के बिना लाइक के हम मोटिवेट नहीं हो सकते हैं और अलग अलग कंटेंट आपके लिए कहाँ से लाएंगे अगर आप लोग हमारा सपोर्ट नहीं करेंगे। इसलिए प्लीज़ आप लोग हमारा सपोर्ट करें, हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियोज़ की। और देखते हैं आज का हम अपना पहला क्वेश्चन। हमारा जो आज का पहला क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों हमारा कंप्यूटर में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं। कंप्यूटर में उपयोग के लिए बाजार में बिकने वाले प्रोग्राम को क्या कहते हैं। देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या। ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सॉफ्टवेयर प्रोग्राम, बी हो जाएगा सॉफ्टवेयर पैकेज, और हमारा सी हो जाएगा सॉफ्टवेयर सिस्टम, डी हो जाएगा सॉफ्टवेयर भाषा, और इसी के साथ हमारा ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। देखिए जो हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा वह बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? वह हो जाएगा सॉफ्टवेयर पैकेज। जो कंप्यूटर के उपयोग के लिए मार्केट में बिकते हैं उनको क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं सॉफ्टवेयर पैकेज, यानी बी दोस्तों ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो अगला क्वेश्चन होगा वह आप स्क्रीन पर देख ही रहोगे, वह हो जाएगा टर्नकी सिस्टम क्या है। टर्नकी सिस्टम क्या है? ये हो जाएगा हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर की पूर्णता, बी हो जाएगा सॉफ्टवेयर की पूर्णता, सी हो जाएगा भाषा की पूर्णता, और डी हो जाएगा हार्डवेयर की पूर्णता, और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। देखते हैं इनके आंसर क्या है। हमारा इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा ए ऑप्शन, यानी क्या हो जाएगा दोस्तों हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर की पूर्णता। क्या हो जाएगा दोस्तों? हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर की पूर्णता। टर्नकी सिस्टम क्या था? हार्डवेयर तथा सॉफ्टवेयर की पूर्णता। बार बार क्वेश्चन इसलिए रिपीट करता हूं ताकि माइंड में आपकी यहीं कैप्चर कर जाए। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट और है, आप लोग मेरी वीडियो को स्किप मत करिए, क्योंकि कहीं कहीं मैं आपको कोई किसी भी क्वेश्चन की डेफिनेशन थोड़ी बता देता हूं, उसके बारे में थोड़ा समझा देता हूं। इसलिए प्लीज़ दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट ये भी करता हूं कि आप लोग क्लास को स्किप मत करें, पूरा क्लास को देखें। बढ़ते हैं अपने तीसरे क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो तीसरा क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा यूनिक्स के निर्माता कौन है। देखिए यूनिक्स के निर्माता कौन है ये देखना है, तो हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा रॉड फेंस रॉड फेंसन। अभी तक ये क्वेश्चन आया नहीं है, लेकिन यूनिक्स के बारे में पूछा गया कि यूनिक्स क्या है। या आप अगर आप लोग यूनिक्स के बारे में जानते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर बताएं कि यूनिक्स क्या है। आज यूनिक्स के निर्माता के बारे में हम जान लेंगे और यूनिक्स का विकास कब हुआ था, कौन से सन में, ये आप लोग बताएं। ठीक है, कमेंट बॉक्स में टाइप करके जरूर बताएं।
बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा रॉड फेंसन, बी हो जाएगा हमारा केन थॉम्सन और सी हो जाएगा रमावर्थ कैंथीन और डी हो जाएगा जॉनसन और ई हो जाएगा जॉनसन एवं कैंथन जॉनसन। ठीक है, तो हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा कौन थे दोस्तों, यूनिक्स यूनिक्स के निर्माता कौन थे? केन थॉम्सन। कौन थे? केन थॉम्सन, यानी हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। यूनिक्स के निर्माता केन थॉम्सन थे दोस्तों। बढ़ते हैं हम अपने चौथे क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो चौथा क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा यूनिक्स की विशेषता है। यूनिक्स की विशेषता भी देख लेते हैं आज क्या क्या होती हैं। एक ए ऑप्शन हो जाएगा हमारा एक साथ अनेक काम, बी हो जाएगा एक साथ अनेक लोगों लोग काम कर सकते हैं, सी हो जाएगा काफी सुरक्षित है, डी हो जाएगा कर्नल का डाटा प्रबंधन करता है प्रबंध करता है और ई हो जाएगा उपयुक्त सभी। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। देखिए यूनिक्स की ये सारी विशेषताएं क्या क्या विशेषताएं आप देखिए, एक साथ अनेक काम करने में ये सक्षम है यूनिक्स। और यूनिक्स क्या है आप लोगों को कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है, ठीक है। एक साथ काम अनेक काम कर सकता है और एक साथ अनेक लोग भी काम कर सकते हैं, एक से अधिक व्यक्ति भी इस पर काम कर सकते हैं, काफी सुरक्षित है और कर्नल डाटा का प्रबंध करता है, ठीक है दोस्तों। और यानी ई ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा, यानी उपयुक्त सभी, यानी तीनों ऑप्शन हमारे बिल्कुल सही है। बढ़ते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो दोस्तों पांचवा क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा संकेतों का संग्रह जो कि कंप्यूटर को बताता है कि किसी विशेष काम को कैसे किया जाएगा, क्या कहलाता है। देखिए देखते हैं इनके ऑप्शंस क्या है। ऑप्शन ए हो जाएगा आंकड़ा संगणना और बी हो जाएगा प्रोग्राम, सी हो जाएगा फाइल, डी हो जाएगा सूचना, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा जो इसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? प्रोग्राम हो जाएगा, यानी हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन क्या था एक बार आप लोग देख लीजिए, मैं बताता हूँ। संकेतों का संग्रह जो कंप्यूटर को बताता है कि विशेष किसी विशेष काम को कैसे किया जाए, क्या कहलाता है, तो वह प्रोग्राम, ठीक है, उसको प्रोग्राम बोलते थे कि लैंग्वेज चेंज हो गई, ये क्वेश्चन भी मैं करा चुका हूँ, ठीक है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन देखिए ज़्यादा नहीं आते, उन्हीं क्वेश्चनों को बार बार रिपीट करके आपके सामने तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है, भाषा लैंग्वेज चेंज कर दी जाती है और आप लोग इसी में कंफ्यूज हो जाते हैं। इसलिए मैं बहुत से क्वेश्चनों की लैंग्वेज चेंज करके आपके लिए इसलिए लाता हूं ताकि आप लोगों के सामने किसी भी प्रकार का क्वेश्चन आ जाए लैंग्वेज में चेंज होकर आप लोग उसको टिक कर दें। बढ़ते हैं छठवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो छठवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों, निम्न में से कौन सा उपभोक्ता एवं हार्डवेयर के बीच एक मध्यस्थता मध्यस्थ या मध्यस्थता एजेंट, यानी एजेंट इंग्लिश में बोलते हैं, एजेंट की तरह काम करता है। निम्न में से कौन उपभोक्ता एवं हार्डवेयर के बीच मध्यस्थता प्रदान करता है? देखते हैं तो ए हो जाएगा हमारा कंपाइलर, बी हो जाएगा ओ एस, ओ एस यानी होता है Operating system, यहाँ पे लिखा भी है इसका फुल फॉर्म, और सी हो जाएगा ट्रांसलेट, और हमारा डी हो जाएगा उपयोग सभी, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए कौन करता है दोस्तों, ओ एस करता है, Operating system करता है। उपभोक्ता एवं हार्डवेयर के बीच कौन काम करता है, किसका मध्यस्थ होता है, बीच में कौन होता है, Operating system होता है, और इसकी शॉर्ट फॉर्म में ओ एस बोलते हैं इसको, ठीक है। यानी दोस्तों बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने सातवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा दोस्तों जो सातवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा कंप्यूटर की असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीनी भाषा में बदलने के लिए कौन काम करता है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। क्वेश्चन क्या है एक बार आप लोग फिर देख लीजिए। कंप्यूटर की असेंबली भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को मशीन भाषा में बदलने का काम कौन करता है। ए ऑप्शन हो जाएगा असेंबलर, बी हो जाएगा कंपाइलर, सी हो जाएगा इंटरप्रेटर और हमारा डी हो जाएगा प्रोसेसर, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। आपको इसका आंसर मालूम होना चाहिए। हमारा जो इसका आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा दोस्तों, असेंबलर। कौन करता है ये काम? ये काम असेंबलर करता है। ठीक है दोस्तों, असेंबलर भाषा में प्रयोग की गई प्रोग्राम मशीनी भाषा में बदलने का काम करता है। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा दोस्तों जो आठवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है। हमारा ए ऑप्शन हो जाएगा इंटरनेट जगाला, ठीक है, बी हो जाएगा इंटरफेस और हमारा सी हो जाएगा इंटरकॉम और डी हो जाएगा ई प्रॉम और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो हमारा क्या हो जाएगा इंटरफेस, यानी हमारा बी ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा। क्वेश्चन क्या था आप लोग एक बार क्वेश्चन देख लीजिए। क्वेश्चन था हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर के बीच संबंध बनाने की तकनीक या सुविधा को क्या कहा जाता है, तो इंटरफेस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इंटरफेस कहा जाता है, यानी बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों हम अपने नौवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो नौवां क्वेश्चन हो जाएगा, किसी प्रोग्राम की मशीनी भाषा में किया गया अनुवाद क्या कहलाता है। किसी प्रोग्राम की किसी प्रोग्राम की मशीनी भाषा में किया गया अनुवाद क्या कहलाता है। ए ऑप्शन हो जाएगा एनालॉग प्रोग्राम, बी हो जाएगा ऑब्जेक्ट प्रोग्राम, सी हो जाएगा पर्सनल प्रोग्राम और डी हो जाएगा ऑफिशियल प्रोग्राम और हमारा ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तों, ऑब्जेक्ट प्रोग्राम, यानी दोस्तों बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखते हैं हम अपना दसवां क्वेश्चन। दोस्तों आपके लिए डेली मैं पर डे क्लास लाता हूं, किसी ही दिन अगर कोई काम आ जाए तो मुझे क्लास डिले करनी पड़ती है और पर डे आपके लिए क्लास और नया कंटेंट, नए अलग अलग क्वेश्चन लेकर आता हूं। तो आपसे भी मैं ये उम्मीद करता हूं आप लोग भी हमें सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। देखते हैं क्वेश्चन दसवां, प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए मूल प्रोग्राम को क्या कहा जाता है। प्रोग्रामिंग भाषा में लिखे गए मूल प्रोग्राम को क्या कहा जाता है। ए हो जाएगा यूथ प्रोग्राम, बी हो जाएगा स्रोत प्रोग्राम, सी हो जाएगा फर्म प्रोग्राम और डी हो जाएगा लूप प्रोग्राम, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा जो इसका सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, स्रोत प्रोग्राम। क्या हो जाएगा, स्रोत प्रोग्राम, यानी बी ऑप्शन। ऐसी ही लैंग्वेज हिंदी आती है, वहां पर आप लोग कंफ्यूज होते हैं। क्या कहा जाता है, स्रोत प्रोग्राम कहा जाता है। ठीक है, बढ़ते हैं हम अपने ग्यारहवें क्वेश्चन की तरफ दोस्तों। ठीक है, दसवीं के बाद बारहवां आना था, ग्यारहवां आना था, ग्यारहवां क्वेश्चन इसमें मिस्टेक हो गया होगा। तो हमारा जो बारहवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है? कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है ये देखना है। तो देखते हैं, ए हो जाएगा अकाउंट, बी हो जाएगा डिजाइन से, सी हो जाएगा मीडिया और डी हो जाएगा हमारा साइंस से, तो और ई हो जाएगा आर्ट से। तो, तो किससे है संबंध दोस्तों? आर्ट से है। किससे किससे है? सॉरी दोस्तों, हमारा आंसर हो जाएगा बी यानी डिजाइन से है। कैड शब्द का संबंध कंप्यूटर में किससे है दोस्तों? डिजाइन से है, यानी बी ऑप्शन दोस्तों हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं हम अपना अगला क्वेश्चन। तेरहवां क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों हमारा, किसी Operating system में उपयोगकर्ता एक साथ कई कंप्यूटर ऑपरेट कर सकते हैं। किस इसमें क्या क्वेश्चन के क्वेश्चन आप समझिए, क्वेश्चन जो पूछा गया था, किस Operating system में उपयोगकर्ता एक साथ कई कंप्यूटर ऑपरेट कर सकते हैं। देखते हैं, ए हो जाएगा विंडो, बी हो जाएगा एम एस डॉस, सी हो जाएगा टाइम शेयरिंग और डी हो जाएगा हमारा उपयोग सभी, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो जो इसका हमारा आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? Time sharing. क्या हो जाएगा दोस्तों? टाइम शेयरिंग के द्वारा। ठीक है दोस्तों, सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो चौदहवां क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा हमारा, कंप्यूटर का सॉफ्टवेयर पेज मेकर किस Operating system से संबंध रखता है? कंप्यूटर का जो प्रोग्राम है एक पेज मेकर वह किस Operating system से संबंध रखता है? देखते हैं, ए ए ऑप्शन हो जाएगा हमारा एम एस डोस, बी हो जाएगा यूनिक्स और हमारा सी हो जाएगा विंडो और डी हो जाएगा उपयोग सभी। तो किससे संबंध रखता है दोस्तों? सी से रखता है, यानी विंडो से। किससे संबंध रखता है? सी यानी विंडो से संबंध रखता है। कौन रखता है? Page maker. ठीक है दोस्तों, सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने पंद्रहवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो पंद्रहवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा डाटाबेस में बैंक ऐप्स का क्या उपयोग होता है। डाटाबेस में बैंक ऐप्स का क्या उपयोग हो जाएगा, उपयोग होता है। ठीक है, ए ऑप्शन हो जाएगा सिस्टम की कार्य प्रणाली को चेक करने में, बी हो जाएगा सुरक्षा के लिए, सी हो जाएगा ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड प्रदान करने हेतु, डी हो जाएगा खोए हुए डेटा को वापस करने हेतु, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए डाटाबेस में बैंक ऐप्स का क्या उपयोग होता है, वह होता है खोए हुए डेटा को वापस करने हेतु। किसके लिए होता है? खोए हुए डेटा को वापस करने हेतु। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो सोलहवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा डॉस का उपयोग क्या है। डॉस का उपयोग क्या है? देखते हैं, ए हो जाएगा इनपुट तथा आउटपुट कार्यों को नियंत्रित करना, बी हो जाएगा यूजर तथा कंप्यूटर के बीच संबंध स्थापित करना, और ए हो जाएगा सी तथा सॉरी दोस्तों सी ऑप्शन हो जाएगा ए तथा बी दोनों, और डी हो जाएगा इंटरनेट में सहायता करना, और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो डॉस का उपयोग क्या होता है दोस्तों? ए तथा दो ए वन तथा टू दोनों हो जाएंगे, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। क्या क्या डॉस क्या क्या काम करता है? पहला करता है इनपुट तथा आउटपुट के कार्यों को नियंत्रित करता है। देखिए डॉस के दो दो काम है, डॉस को क्या क्या करता है, यहाँ दो क्वेश्चन बन सकते हैं। डॉस का उपयोग है इनपुट और आउटपुट कार्यों को नियंत्रित करना, और सेकंड है यूजर तथा कंप्यूटर के बीच में संबंध स्थापित करना। इसलिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ए तथा बी, ए एक दो था, सॉरी दोस्तों ऑप्शन ए और ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हम अपने सत्तरवें क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों जो सत्तरवां क्वेश्चन हो जाएगा आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, क्वेश्चन है हमारा एक सॉफ्टवेयर जो एच एल एल यानी एच एल एल प्रोग्राम को मशीन भाषा में परिवर्तित करते हैं उसे कहते हैं। ठीक है, देखते हैं क्या है दोस्तों, एक सॉफ्टवेयर, ठीक है, जो एक सॉफ्टवेयर जो एच एल एल प्रोग्राम को मशीन भाषा में परिवर्तित करते हैं उसे क्या कहते हैं। तो देखते हैं, ए ऑप्शन हो जाएगा कंपाइलर, बी हो जाएगा असेंबलर और असेंबल, और हमारा सी हो जाएगा लोडर, डी हो जाएगा इंटरप्रेटर और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा जो उसका सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा दोस्तों, कंपाइलर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, कंपाइलर, यानी ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अठारहवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो अठारहवां क्वेश्चन हो जाएगा दोस्तों वह हो जाएगा कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित या चिप में दर्ज सामग्री को कहा जाता है। क्वेश्चन क्या है, कंप्यूटर के संचालन में प्रयुक्त प्रोग्राम नियम तथा कंप्यूटर क्रियाओं से संबंधित अन्य लिखित या चिप में दर्ज सामग्री को कहा जाता है। क्या कहते हैं, देखते हैं। ए ऑप्शन हो जाएगा सॉफ्टवेयर, बी हो जाएगा हार्डवेयर और सी हो जाएगा नेटवर्क और डी हो जाएगा हमारा फर्मवेयर और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा उसका सही आंसर हो जाएगा, उसको क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको सॉफ्टवेयर बोलते हैं, यानी ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, सॉफ्टवेयर हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बढ़ते हैं दोस्तों अपने उन्नीसवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो उन्नीसवां क्वेश्चन है आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, उन्नीसवां क्वेश्चन है ओरेकल है। ओरेकल क्या है, देखिए देखते हैं। ओरेकल, ए ऑप्शन हो जाएगा एक परिचालन तंत्र और बी हो जाएगा शब्द संसाधक सॉफ्टवेयर, सी हो जाएगा डाटाबेस सॉफ्टवेयर, डी हो जाएगा उपयोग तीनों और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा डाटाबेस सॉफ्टवेयर। ओरेकल क्या है दोस्तों, एक डाटाबेस सॉफ्टवेयर, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम अपने बीसवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा बीसवां क्वेश्चन क्या कहता है देखते हैं, कौन सा सॉफ्टवेयर कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है। कौन सा सॉफ्टवेयर है जो संसाधन में प्रयोग किया जाता है। ए ऑप्शन हो जाएगा पेज मेकर, ठीक है, और हमारा बी हो जाएगा वर्ड स्टार, सी हो जाएगा एम एस वर्ड और डी हो जाएगा उपयोग तीनों और इनमें से कोई नहीं। ई हमारा जो उसका सही आंसर हो जाएगा कौन सा हो जाएगा, कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयुक्त होता है, तो कौन सा होता है उपयोग तीनों। कौन कौन से होते हैं, ये वाला भी होता है पेज मेकर, वर्ड स्टार और एम एस वर्ड, ये तीनों सॉफ्टवेयर शब्द के संसाधन में प्रयुक्त होते हैं। तीनों ये सॉफ्टवेयर हैं, पेज मेकर को भी आप आपने चलाया होगा, वर्ड स्टार को भी और एम एस वर्ड को भी। बढ़ते हैं इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ।
हमारा जो इक्कीसवां क्वेश्चन हो जाएगा, देखिए टैली से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है, आपको आना चाहिए, बहुत इजी क्वेश्चन है। टैली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किस काम के लिए किया जाता है? ए डी टी पी, बी संचार, सी नेटवर्किंग, डी अकाउंटिंग और ई इनमें से कोई नहीं। आपको इसका आंसर मालूम होना चाहिए, बहुत इजी इसका आंसर है। क्या हो जाएगा? अकाउंटिंग के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? अकाउंटिंग के लिए, यानी डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अपने बाईसवें क्वेश्चन की तरफ। बाईसवां क्वेश्चन है वह हो जाएगा हमारा असेंबलर का कार्य है। असेंबलर का क्या कार्य होता है? कई बार क्वेश्चन पूछा गया है, लैंग्वेज चेंज करके आया है। ए ऑप्शन हो जाएगा बेसिक भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करना, बी हो जाएगा उच्च स्तरीय भाषा को उच्च स्तरीय भाषा को यंत्र भाषा में परिवर्तित करना, सी हो जाएगा हमारा असेंबली भाषा की यंत्र भाषा में परिवर्तित करना, डी हो जाएगा हमारा असेंबली भाषा को उच्च स्तरीय भाषा में परिवर्तित करना। हमारा जो सही आंसर है आप देख ही रहे होंगे, सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। क्या है? असेंबली भाषा की यंत्र भाषा में परिवर्तित करना। असेंबलर का कार्य होता है असेंबली भाषा की यंत्र भाषा में परिवर्तित करना। शुद्ध हिंदी है दोस्तों, ठीक है, लैंग्वेज में बिल्कुल शुद्ध शब्द लिखे हुए हैं हिंदी के। बढ़ते हैं हम अपने तेईसवें क्वेश्चन की तरफ। तेईसवां क्वेश्चन हो जाएगा हमारा सी ए डी का तात्पर्य। सी ए डी का यहाँ पर फुल फॉर्म बताना है, ठीक है। ये मैं एक स्टूडेंट ने शायद इसका फुल फॉर्म बताया था सी ए डी का, तो सी ए डी का ऑप्शन देखते हैं किया गया है computer algorithm for design, B हो जाएगा कंप्यूटर एडेड डिजाइन, सी हो जाएगा कंप्यूटर एप्लीकेशन इन डिजाइन और डी हो जाएगा उपयुक्त तीनों और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो सी ए डी का फुल फॉर्म क्या होता है? सी ए डी का फुल फॉर्म होता है कंप्यूटर एडेड डिजाइन। क्या होता है? कंप्यूटर एडेड डिजाइन, यानी बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो चौबीसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा दोस्तों, यूजर यह कैसे निर्धारित कर सकता है कि कंप्यूटर पर कौन सा प्रोग्राम उपलब्ध है। ठीक है, यूजर कैसे निर्धारित कर सकता है, उसको कैसे पता चलेगा कंप्यूटर पर कौन सा प्रोग्राम उपलब्ध है। ए ऑप्शन हो जाएगा हार्ड डिस्क की प्रॉपर्टी चेक करके, बी हो जाएगा बूटिंग प्रोसेस के दौरान इंस्टॉल प्रोग्राम देखकर, सी हो जाएगा इंस्टॉल प्रोग्राम की लिस्ट में Operating system चेक करके, और डी हो जाएगा डिस्क पर सेव की गई विद्यमान फाइलें चेक करके। ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, हमारा उसका सही आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों? बूटिंग प्रोसेस बूटिंग प्रोसेस के दौरान इंस्टॉल्ड प्रोग्राम को देखकर, ठीक है, बी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? बूटिंग प्रोसेस के दौरान इंस्टॉल्ड प्रोग्राम को देखकर वह व्यक्ति पता कर सकता है कि कंप्यूटर में कौन कौन से प्रोग्राम उपलब्ध हैं। ठीक है, पच्चीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पच्चीसवां क्वेश्चन है हमारा वह हो जाएगा रिज्यूम बनाने के लिए किस सॉफ्टवेयर का उपयोग किया जाता है। बहुत ही ईजी है, एम एस वर्ड के द्वारा भी बना सकते हैं, पेज मेकर के द्वारा भी बना सकते हैं, लेकिन जावा के द्वारा नहीं बना सकते हैं, इसलिए ए और बी दोनों सही हो जाएंगे। ठीक है, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन है छब्बीसवां क्वेश्चन, हार्डवेयर में शामिल है। हार्डवेयर में क्या शामिल है देखते हैं। ए हो जाएगा डाटा इनपुट करने के लिए प्रयुक्त सभी साधन, बी हो जाएगा डाटा इनपुट आउटपुट करने के लिए प्रयुक्त कंप्यूटर और उससे जुड़े सभी संसाधन साधन, और सी हो जाएगा इंस्ट्रक्शन के सेट, डी हो जाएगा सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। हमारा जो सही आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा, यानी इंस्ट्रक्शन सेट के लिए, यानी सी ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा। हार्डवेयर में शामिल होता है या हार्डवेयर में शामिल है इंस्ट्रक्शन के सेट। ठीक है, बढ़ते हैं अपने सत्ताईसवें क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों जो सत्ताईसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा कंप्यूटर के प्रोग्राम को लिखने वाले कंप्यूटर के प्रोग्राम को लिखने वाले और उनका परीक्षण करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं। ठीक है, ए ऑप्शन हो जाएगा प्रोग्रामर, बी हो जाएगा कंप्यूटर विज्ञानी, सी हो जाएगा सॉफ्टवेयर इंजीनियर, डी हो जाएगा हमारा प्रोजेक्ट डेवलपर और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन क्या था? कंप्यूटर प्रोग्राम को लिखने वाले और उनका परीक्षण करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? उनको प्रोग्रामर बोलते हैं दोस्तों। क्या बोलते हैं? उनको प्रोग्रामर बोलते हैं, यानी ये ऑप्शन दोस्तों बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं हम अपने अट्ठाईसवें क्वेश्चन की तरफ। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है एम एस वर्ड का उदाहरण। एम एस वर्ड किसका उदाहरण? ए हो जाएगा Operating system, बी हो जाएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, सी हो जाएगा प्रोसेसिंग डिवाइस, डी हो जाएगा इनपुट डिवाइस और ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो हमारा एम एस वर्ड का ऑप्शन बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। एम एस वर्ड का उदाहरण किसका उदाहरण है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण दोस्तों। किसका उदाहरण है? एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है एम एस वर्ड। बढ़ते हैं हम अपने उनतीसवें क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो उनतीसवां क्वेश्चन हो जाएगा वह हो जाएगा कंप्यूटर के कंपोनेंट ठीक से ऑपरेट हो रहे हैं और उन्हें कनेक्टेड हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए कौन सा प्रोसेसर चेक करते हैं। कभी कभी ये क्वेश्चन पूछी जाती हैं। अभी प्रिंटर का एक क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रिंटर में पीछे के एक भाग में कौन से केबल लगाई जाती है। ठीक है, ऐसे ये क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है कि कंप्यूटर के कंपोनेंट्स ठीक से ऑपरेट हो रहे हैं और कनेक्ट हैं, यह सुनिश्चित करने के लिए कौन सा प्रोसेसर चेक करता है। ए हो जाएगा बूटिंग, बी हो जाएगा प्रोसेसिंग, सी हो जाएगा सेविंग, डी हो जाएगा एडिटिंग, ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो हमारा जो इसका सही आंसर होगा वह क्या हो जाएगा? बूटिंग के दौरान ये पता चलता है दोस्तों। किसके दौरान? बूटिंग के दौरान, यानी ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। बढ़ते हैं आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य असत्य बताना है। हमारा जो देखते हैं सत्य ऑप्शन कौन से हैं। हमारा जो ए ऑप्शन हो जाएगा वह हो जाएगा वर्चुअल मेमोरी हार्ड ड्राइव पर स्पेस है जहां Operating system मेमोरी बाउंड होने पर डाटा स्टोर करना आरंभ करती है। बी हो जाएगा डाटा को डाटा से रैम से रैंडम इसकी रैम की फुल फॉर्म आपको मालूम होना चाहिए, रैंडम एक्सेस मेमोरी होती है। रैम से डेटा एक्सेस करना वर्चुअल मेमोरी वर्चुअल मेमोरी से डेटा एक्सेस करने से धीमा होता है। और सी हो जाएगा वर्चुअल मेमोरी से डेटा प्रयुक्त करते समय Operating system रैम फाइल नामक फाइल फील्ड करती है। ठीक है, और डी हो जाएगा कोई यदि कोई कंप्यूटर मेमोरी बाउंड है तो अधिक रैम जोड़ने से समस्या हल नहीं होगी। ई हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। तो हमारे सत्य कौन से हैं दोस्तों? हमारा ए ही ऑप्शन ओनली सत्य हो जाएगा। क्या है? ए ऑप्शन है वर्चुअल मेमोरी हार्ड ड्राइव पर स्पेस है जहां Operating system मेमोरी बाउंड होने पर डाटा स्टोर करना आरंभ करती है, यानी दोस्तों हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
उम्मीद है दोस्तों आपको क्लास पसंद आई होगी। आपसे मैं फिर कहना चाहूँगा, आपके लिए नया नया कंटेंट डेली में लेकर आता हूँ, कहीं ना कहीं से कंटेंट आपके लिए ढूंढ कर लाता हूँ, पर प्रतिदिन क्लास करता हूँ। कभी कभी कुछ क्लास छूट जाती है, वो इसलिए दोस्तों कोई काम आ जाते हैं। और मैं आपसे फिर बोलना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि आपके लाइक सब्सक्राइब से ही मोटिवेट होते हैं। मिलते हैं हम अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।